आप सभी लोगों का स्वागत है Sachitanand Math पे। तो हम आप लोगों को कुछ इस तरह का सवाल लेके आए हैं जो ट्रिक से बहुत कम समय में हल करेंगे। जैसे यहाँ आप आठवां नंबर देखिए, सातवां नंबर, छठवां, पांचवा, चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला। तो इस तरह का सवाल हम आपके लिए लेके आए हैं, ट्रिक से हल करेंगे और हल करते हुए आप हमारे साथ हल करते हुए चलेंगे और कभी आपको भूलना नहीं होगा। बहुत आसान ट्रिक बताएंगे। जैसे आप हल करेंगे तो पहला नंबर बनाते हैं, इसमें लिखा है इतना, इसका नाम तो आप जानते हैं, इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है, इसे लंगड़ा भिन्न के नाम से जाना जाता है। और सतत, ठीक है, सतत, इसमें सतत भिन्न के रूप में इनको भी जाना जाता है। तो हम पहले इनको कैसे हल करेंगे, तो देखिए इस तरह यदि हम हल करते हैं तो ये थोड़ा सा प्रोसेस इनका बड़ा हो जाएगा। तो पहले इनको हम इनसे ही हल कर लेते हैं। तो इस तरह का सवाल आए जिसमें अंक ना दिए हों, ए बी सी हो ना, तो उनको केवल उनके आंसर से हल कर लीजिए। कैसे करेंगे देखिए, 26 जहां पे लिखा है, 26 में आप 9 से भाग देंगे, यानी इनका आप क्या निकालेंगे, एचसीएफ निकाल देंगे। क्या निकालेंगे, एचसीएफ। और एचसीएफ निकालने के लिए आपको पता है दो विधि से, भाग विधि और गुणनखंड विधि। तो हम भाग विधि से निकालते हैं। तो 9 दूना क्या होता है 18, और जैसे यहाँ पे 16 में से 8 कम करेंगे तो हो जाएगा 8। और भाग विधि का नियम और रूल्स आपको पता है कैसे किया जाता है। अब 9 यहाँ पे लिखेंगे, 8 से भाग देंगे तो एक बार जाएगा, बचेगा कितना, 1, और 1 का भाग 8 में देंगे तो जाएगा 8 बार, कट गया पूरा। अब हम लोग को एलसीएम क्या मिला, अब उनके बारे में देखेंगे। ये जो हम लोग कहा ये एलसीएम है, क्लियर। तो अब हम लोग का इसमें दिया है फाइंड, यानी ए प्लस बी का मान क्या होगा। तो हमको जो ये फर्स्ट में मिलता है ना, तो ये ए है, यानी ये वाला ए का मान और नीचे वाला बी का मान और नीचे वाला ये वाला जो 8 है सी का मान। हम लोग को करना क्या है, A plus B plus C का मान रख कर जोड़ देंगे तो हम लोग का उत्तर मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे रखते हैं 2 प्लस 1 प्लस 8, बराबर कितना हो जाएगा, आठ दो दस और एक ग्यारह, तो यही हम लोग का उत्तर होगा। तो इस तरह के सवाल जैसे मिले, यहाँ पे A plus B plus C दिया हो और उनका ए प्लस बी या ए प्लस बी का मान पूछा जाए तो आप इस तरह हल कर देंगे, एच सी एफ निकालेंगे, हल करेंगे तो इनका उत्तर बी नंबर हो जाता है। समझ में आया? अगला नंबर, अगला नंबर है अंडर root तिरसठ प्लस दो अंडर root तिरसठ, यानी इस तरह टर्म जो बारों बार रिपीट करते हो तो उनके लिए हम लोग कैसे ट्रिक का उपयोग करते हैं। सबसे पहले तो देखेंगे कि इनका वर्गमूल होगा कि नहीं, और वर्गमूल कौन बताता है कि वर्गमूल हो जाएगा, तो हम लोग इस दो से पता करते हैं, यानी root के बाहर यदि दो होगा, देखिए यहाँ पे भी होगा, तो जब दो रहता है ना तो उससे पता चल जाता है हम लोग को कि इसका वर्गमूल होगा। कैसे करते हैं, देखिए अब तिरसठ को दो पार्ट में तोड़ दीजिए, यहाँ पे दो बता रहा है, यही कह रहा है कि कितने बार तोड़ा जाए ना, तो दो पार्ट में तोड़ेंगे और उनका डिफरेंस अंतर दो होना चाहिए। तो कितना होता है, नौ साते तिरसठ, तो हम नौ और सात इनका डिफरेंस यानी अंतर करेंगे तो इनके बराबर होना चाहिए, तभी हम लोग का उत्तर सही होगा। बात समझ में आया? तो अब जैसे हम इनको तोड़े तो हमको दो फैक्टर मिला, एक नौ मिला और एक सात मिला। इन दोनों का हम जैसे डिफरेंस करते हैं तो दो मिल गया, तो हम लोग को इतना तक सही है। अब हम लोग को चाहिए क्या, देखिए क्या चाहिए। यदि जब प्लस यहां पे प्लस होगा तो हम बड़ा वाला चिन्ह लेंगे, बात सुनिए, प्लस रहेगा तो बड़ा वाला नंबर लेंगे फैक्टर, और माइनस होगा तो छोटा वाला लेंगे। अब देखिए प्रश्न में माइनस है कि प्लस, ये क्लियर करते चलेंगे, नहीं तो आपका थोड़ा सा गलती हो सकता है और उत्तर गलत हो सकता है। तो देखिए क्या मिला, प्लस है तो बड़ा नंबर, प्लस है तो बड़ा नंबर, तो हम लोग का सी नंबर सही हो जाता है। क्लियर है? और यहाँ पे प्लस ना होता माइनस होता तो हम लोग का बी नंबर सही होता। अगला नंबर देखिए, सेम उसी तरह भी सवाल दिया है, अंडर root अट्ठासी माइनस तीन अंडर root अट्ठासी, जैसे डायरेक्ट पूरा टर्म रिपीट कर रहा है ना, तो सेम वही वाला काम करेंगे। अट्ठासी को तोड़ा जाए कि उनके अंतर यहां पे क्या बता रहा है, तीन हो जाए, क्या हो, तीन। तो अट्ठासी को आप तोड़ेंगे तो जैसे इनको कैसे तोड़ेंगे आपके भी मन में आता होगा अट्ठासी का, तो तोड़ते साथ में चलिए, ग्यारह हो गया, ग्यारह हो गया, ग्यारह आठ है अट्ठासी होता है। और ग्यारह और आठ का जैसे आप इनका डिफरेंस निकालेंगे अंतर, तो कितना मिल जाएगा, तीन मिलेगा। तभी तो हम लोग का माना जाए कि ये सवाल सही है। अब हम लोग का अगला नंबर क्या करते हैं, यहाँ पहले प्लस पे देखते हैं, यानी ग्यारह और माइनस पे आठ। तो बताइए यहाँ पे इसमें प्लस चल रहा है कि माइनस, तो आप बताएंगे माइनस चल रहा है। तो जब माइनस चल रहा है तो माइनस वाले के लिए छोटा नंबर ले लेंगे, माइनस वाले के लिए छोटा नंबर और प्लस वाले के लिए बड़ा नंबर। तो हम लोग का यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाता है। अगला नंबर सेम ये भी उसी तरह सवाल है। अब यहाँ पे आपको बात मन में आएगा, एक मन में बात आएगा कि अगली बार हम प्रश्न देखे थे जो दे, आप देखे थे इसमें, तो यहाँ पे दो था, सही बात है, यहाँ पे दो है, यानी यहाँ पे तीन था तो हम फैक्टर कर लिए तीन देखकर। अगले वाला का हम यहाँ पे दो था तो कर लिए। अब यहाँ पे हम लोग का तो दो है ना एक है, यहाँ पे न तीन है, तो अब हम लोग क्या माने, तो यहीं पे बहुत छोटी बात आपको याद कर लेने वाली बड़ी बात है मेरे भाई, और समझ में आए तो लाइक करना, कमेंट करना, ठीक है। तो यहाँ पे जब कुछ ना हो ना तो हम लोग मानते हैं एक, यहाँ पे कुछ ना रहता हो तो हम लोग क्या मानते हैं, एक मानते हैं। आप देखिए, आप कहेंगे कि अंडर root, अंडर root जो यहाँ पे होता है तो दो होता है, लेकिन हम एक क्यों मान रहे हैं, तो यहीं पे आप गलत करेंगे, ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे हम अंडर root यहाँ पे न मानकर हम इनके आगे मान रहे हैं, या आप यहाँ पे देखे होंगे दो होगा, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे देखे होंगे कि तीन होगा, यहाँ पे नहीं। क्लियर है? तो हम क्या माने, अंडर root के सामने यहाँ पे माने, ये अंदर नहीं मानते हैं। तो एक है तो हम अब समझेंगे कि एक होना चाहिए, तो तोड़ेंगे इनका, नौ आठ कितना होता है, नौ आठ बहत्तर, दोनों का डिफरेंस करिए तो इनके बराबर होगा, नौ में से आठ कम करेंगे एक होगा, इसका मतलब हम लोग का गुणनखंड सही, यानी फैक्टर सही है। अब हम लोग यहाँ पे प्लस पे देखते हैं और माइनस पे, प्लस पे बड़ा वाला नंबर लेते हैं, प्लस पे बड़ा वाला और माइनस पे छोटा वाला। देखेंगे अब इसमें हम लोग का प्लस में है कि माइनस में, तो आप बताएंगे माइनस में, तो माइनस के लिए छोटा वाला नंबर ले लेते हैं, ठीक है। तो माइनस के लिए छोटा नंबर क्या होता है, आठ, तो हम लोग इसमें ए नंबर में सही कर देते हैं। यदि आप इनमें प्लस के माइनस के जगह पे बड़ा होता तो हम लोग कौन लेते, नौ लेते, जो बी में दिया गया है। तो इस तरह आप मैच कराएंगे। अगला नंबर देखिए, अगला नंबर यहाँ पे, अब इनका वर्गमूल सात प्लस दो अंडर root दस का वर्गमूल कौन होगा। अब कैसे वर्गमूल निकालेंगे इनका, ये दूसरे टाइप का सवाल है, तो इनका ट्रिक देखें कैसे बनता है।
आप क्या करेंगे, यहाँ जो दस दिया है दस को इस तरह आप तोड़ेंगे। अब पहले तो चेक कर ले कि इनका वर्गमूल होगा कि नहीं, तो कहेंगे होगा। ये दो जो है ना, ये बता रहा है कि दो बार फैक्टर करेंगे तो बनेगा, सही है, वही कि आपको संकेत कर रहा है कि दो बार फैक्टर करेंगे तो बनेगा। तो कितना होता है, एक दो होता है और एक पांच होता है। क्लियर है? तो दो पाँच कितना होता है, दस। गुना करेंगे तो अंडर root आना चाहिए और जोड़ेंगे तो सात आना चाहिए। तो इसके जरिए जितना बनता है उसके बाद root लगाएंगे, उत्तर बन जाएगा। तो इतना हो चुका है बस। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे वर्गमूल है ना, तो यहाँ पे इनका सिंबल लगा दीजिए। अब बचा बात क्या, इनमें प्लस का चिन्ह रखा जाए कि माइनस का। तो आप कहेंगे जो यहाँ पे है केवल प्लस है तो यहाँ पे प्लस लगा देंगे। क्लियर है? यही हम लोग का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाता। यदि यहाँ पे माइनस होता तो हम लोग माइनस, तो इसमें देखेंगे प्लस वाला बी है। यदि यहाँ पे आप गलती से थोड़ा सा मिस्टेक करते, माइनस करते ना, तो इसमें और कोई दूसरा ऑप्शन हो जाता। क्लियर है? या ये आप इसमें आगे पीछे कर लेते, पांच को आगे और दो को पीछे कर लेते ना, तभी भी हम लोग को दूसरा कोई ऑप्शन मैच कर लेता। अगला नंबर देखिए, अगला नंबर सेम उसी तरह है। इसमें भी क्या करना है, यहाँ पे दो दिया है तो हम लोग कह लेंगे कि इनका वर्गमूल किया जा सकता है। अब पंद्रह का फैक्टर करेंगे कई बार, दो बार, कि गुना करें तो पंद्रह हो जाए और जोड़े लें तो आठ हो जाए। तो आपको पता है कि पांच होता है और तीन, पांच और तीन को ऐड करेंगे, इनको जैसे ऐड करते हैं तो कितना होता है, आठ के बराबर हो जाएगा। और जैसे इनको आप गुना करते हैं तो कितने के बराबर हो जाएगा, पंद्रह के बराबर हो जाएगा। तो इसका मतलब हम लोग का फैक्टर सही है। अब हम लोग क्या करेंगे, इनका वर्गमूल है तो वर्गमूल का सिंबल लगा दीजिए, पांच हो जाएगा और इनका तीन हो गया। अब यहाँ पे माइनस दिया है तो माइनस लगा लेंगे, और प्लस होता तो प्लस कर लेते ना, तो यही हम लोग का क्या होता है, उत्तर हो जाता है। अब जो इसमें मैच करता हो आप वहां मैच कर, यहाँ पे सी मैच करता है, बस केवल यहाँ माइनस की जगह पे प्लस लगाते हैं तो बदल जाता है, आपका आंसर गलत हो जाता है ना। तो अब हम लोग माइनस है तो माइनस ले लिए। अगला नंबर, अगला नंबर है, इसमें आपको देखिए आपके मन में आता होगा परिमेयीकरण कर ले तो उत्तर मिल जाएगा। ये बात सही कह रहे हैं कि परिमेयीकरण आप कर लेंगे तो उत्तर मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा समय लेगा तब मिलेगा। छोटा रूल्स इनका देखिए कैसे करते हैं, पहले इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे।
ठीक है, इनका डिफरेंस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, दो मिलेगा। इन दोनों का योगफल करेंगे यानी ऐड इनको करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोग को, बारह मिलेगा। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, जो डिफरेंस है और ऐड में भाग देंगे तो बारह में दो से भाग देंगे तो छह मिलेगा। यानी जो जोड़े हैं उनमें डिफरेंस से भाग देंगे बारह में दो से तो छह मिलेगा। क्लियर है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इनको root के अंदर वालों को गुना कर लेते हैं तो सात पचे पैंतीस और root लगा देंगे, और root लगा देंगे। अब बात आया कि हम लोग प्लस लें कि माइनस, तो ऊपर वाले से मतलब होता है, नीचे वाले से नहीं, तो हम यहाँ पे माइनस लगाएंगे। यही हम लोग का उत्तर हो जाता है, यही वाला हम लोग का उत्तर हो जाता है। तो जब यहाँ पे देखेंगे ये वाला मैच कर रहा है, बस थोड़ी से पॉइंट आप गलत करेंगे तो क्या गलत होने वाला है, देखिए आप यहाँ माइनस के जगह पे जैसे प्लस कर देंगे तो आपका इसमें से कोई दूसरा ऑप्शन मैच कर, करेगा, बी नंबर। तो यही बात आपको ध्यान देना है कि नीचे वाले से मतलब नहीं है, ऊपर वाले का साइन से हम लोग का मतलब है। यदि आपको समझ में आता हो तो लाइक करें और कमेंट करें कैसा लग रहा है। अगला नंबर, इसमें भी वही काम करना है, परिमेयीकरण वाली बात है। तो कैसे इनका परिमेयीकरण करेंगे, देखिए इनका बताए कि डिफरेंस निकालेंगे तो पांच से तीन का डिफरेंस निकालते हैं तो कितना हो जाएगा, दो मिलेगा। और इन दोनों को जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अब हम लोग को डिफरेंस से ऐड में भाग देते हैं तो आठ में जैसे दो से भाग देंगे तो चार होगा। बात समझ में आ रहा, पीछे ही वाला प्रोसेस और रूल्स नियम है ना। उसके बाद हम यहाँ पे प्लस है तो प्लस ले लेंगे, इन दोनों को आपस में गुना कर लेंगे, पांच तीन पंद्रह और root लगा देंगे। यही हम लोग का क्या बना, उत्तर बना। बात समझ में आया। डिफरेंस निकालिए, जोड़िए, डिफरेंस से भाग दे दीजिए तो चार मिल गया, और दोनों को अंतर में गुणा करिए तो पंद्रह मिला और root लगा दीजिए, वो हम लोग का क्या हुआ, उत्तर मिला। समय पूरा उम्मीद है कि थोड़ा सा समय देंगे तो आप लोगों को समझ में निश्चित आएगा। अब जो इसमें मैच करता है सी नंबर वो सही है। नौ, अगला नंबर देखिए, दो संख्याओं का योग और गुणनफल 12 और 35 है तो उनका व्युत्क्रम क्या होगा? और व्युत्क्रम किसे कहते हैं? जो व्युत्क्रम का मतलब होता है उल्टा। उल्टा का मतलब जो बच्चे जन्म लेते समय उल्टा पैदा हो जाते हैं, जिसे लोग कहते हैं क्या है, चंबक झाड़ता है, चमक वही झाड़ता है उल्टा वाला ना। सेम वही सवाल है, इसमें कैसे बनाया जाएगा पहले देखें। तो सबसे पहले यदि आप इसको कहें कि बारह बटे में पैंतीस केवल लिख लिया जाए तो यही उत्तर होगा। आप कैसे आप क्लियर करेंगे कि वो उत्तर सही है कि नहीं, आप चेक करिए। तो किसी अंक को जब पता नहीं है तो हम ले लेते हैं ए ले लेंगे और बी ले लेंगे, सही बात है। और ए और बी का हम जैसे इनका क्या कर लेते हैं, व्युत्क्रम कर लेते हैं, तो हम लोग को मिल जाता है एक बटे में ए और एक बटे में बी। यही सवाल को आप हल कर देंगे तो हम लोग को पता चल जाएगा। तो देखिए कैसे हल करते हैं। सबसे पहले तो हम मानेंगे ए और बी, उसके बाद इनका व्युत्क्रम करेंगे, ए प्लस बी हो जाएगा। अब इनका आप एलसीएम ले लेंगे तो इनका एलसीएम ए बी हो जाएगा, हो गया ए बी, मिला एलसीएम ए बी। उसके बाद इनका इसमें गुना कर देते हैं, ए हो जाता, बी हो जाता है, और इनका इधर गुना करेंगे तो ए हो जाएगा। आप देखिए योग ए बी प्लस ए हो गया तो योग हो गया, तो योग हम लोग का क्या इसमें दिया है, क्रम से बारह है, देखते रहिए। गुणनफल पैंतीस है तो नीचे क्या है पैंतीस। तो इसीलिए कहें कि इस तरह का सवाल आपको मिलता है तो सेम इसको ऊपर रख लीजिए, इनको नीचे उत्तर हो जाता है। तो हम लोग का जो ऑप्शन इसमें दिया गया है सी नंबर सही है। तो मेरे भाई यदि आपको समझ में आया हो तो आप बताइए कैसा सवाल चाहिए और एक लाइक और कमेंट कर दीजिए ताकि हम आपको सवाल इस तरह पहुंचाएं, ठीक है।